अगर आप चाहते हैं कि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं और आपको उसके बारे में पता चल जाए तो इस चैनल के बेल आइकन पर क्लिक करिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें।
DUNE फ़िल्म की कहानी शुरू होती है अराकिस से। ये एक प्लैनेट है जहाँ पर फ्रेमन नाम की एक प्रजाति रहती है। इस प्लैनेट पर स्पाइस नाम की एक चीज़ होती है जो काफ़ी ज़्यादा कीमती है इस दुनिया में। ये रेत की तरह दिखने वाला एक सब्सटेंस है जिससे आपकी ताकतें इन्हेंस हो जाती हैं और प्रिसाइंस भी इम्प्रूव हो जाती है। प्रिसाइंस यानी कि फ्यूचर में देखने की क्षमता। फैंटेसी की ये कहानी फ्यूचर की है जहाँ पर साइंस और टेक्नोलॉजी इतनी इम्प्रूव हो गई है कि लोग लाइट की स्पीड से ट्रैवल कर सकते हैं। खैर, बैकग्राउंड में हम जिसकी आवाज़ सुन रहे हैं उसका नाम है चेनी काइंस। वो बताती है कि अराकिस में जब सूरज डूबता है तो वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। ये एक रेगिस्तानी प्लैनेट है। यहाँ पर हाउस हारकनन का राज चलता है, जो यहाँ की प्रजाति फ्रेमन को बहुत ज़्यादा प्रताड़ित करते हैं और उनका इस्तेमाल करते हैं। फ्रेमन अराकिस प्लैनेट की नेटिव पॉपुलेशन है और इनकी तादाद वक्त के साथ साथ कम होती जा रही है। हमें चेनी से ही पता चलता है कि अराकिस पर अब हाउस हारकनन का रूल नहीं रहेगा, क्योंकि इस जगह के जो एम्परर हैं, जिनको शड्डाम द फोर्थ कहा जाता है, उन्होंने आदेश दिया है कि हाउस हारकनन अराकिस को छोड़कर चला जाए और यहाँ पर आकर बस जाए हाउस एट्रेडिस। चेनी को लग रहा है कि हाउस हारकनन की तरह ही हाउस एट्रेडिस भी कहीं यहाँ पर फ्रेमन का दमन करने ना आ रहा हो। चलते हैं अब कैलाडैन। ये एक ऐसा प्लैनेट है जहाँ पर बहुत ज़्यादा हरियाली है। यहाँ पर फ़िलहाल हाउस एट्रेडिस रहता है। इसके ड्यूक का नाम है लेटो, इनका बेटा है पॉल और इनकी पार्टनर है लेडी जेसिका। खैर, कहानी की शुरुआत में पॉल अपने मेंटर डंकन इडाहो के साथ है। वो उन्हें कन्विंस कर रहा है कि वो उसे अपने साथ अराकिस लेकर जाएं, मगर डंकन ऐसा नहीं चाहता। वो कहता है कि तुम्हारे पिता को ये बात अच्छी नहीं लगेगी और फ़िलहाल जो अराकिस है वो काफ़ी ख़तरनाक है, तो ऐसा करना मेरे लिए फ़िलहाल सही नहीं है। जब सही वक्त आएगा तुम तब अराकिस जाओगे। पॉल डंकन को बताता है कि उसे विजन्स आते हैं और उसने इन विजन्स में अराकिस और फ्रेमन दोनों को देखा है। उसने ये भी देखा कि डंकन एक डेजर्ट के एरिया पर पड़ा हुआ था और शायद वो मौत के करीब था। डंकन पॉल की बातों को इग्नोर करता है और उसे कहता है कि वो उसे ख़तरे में नहीं डाल सकता, इसीलिए अपने साथ लेकर नहीं जा सकता। इसके बाद पॉल अपने पिता से इस बारे में बात करता है और कहता है कि वो भी अराकिस जाना चाहता है, लेकिन वो पॉल को समझाते हैं कि तुम हाउस अट्रेडिस का फ्यूचर हो और मैं तुम्हें फ़िलहाल अराकिस लेकर नहीं जा सकता। मैं बल्कि ये चाहता हूँ कि तुम फ्यूचर में काउंसिल में मेरे साथ बैठो और पॉलिटिकल डिसीजंस में अपना हाथ बटाओ।
तो इसीलिए वो इस बारे में बात करते हैं कि अराकिस को रूल करने के लिए इनके लिए कौन सी पॉलिसी सही रहेगी। लेटो का कहना है कि अगर वहाँ की नेटिव पॉपुलेशन फ्रेमन के साथ इनके ताल्लुकात अच्छे रहेंगे तो अराकिस पर भी पीस बरकरार रहेगा, जो सबके लिए ही बेहतर होगा। इसके बाद पॉल की ट्रेनिंग का टाइम हो जाता है। वो अपने पिता से अलविदा लेकर गर्नी से मिलने पहुंचता है और ये भी पॉल के एक मेंटर हैं। पॉल एक रात सो रहा होता है और उसकी माँ जेसिका आकर उसे जगाती हैं। वो उसे बताती हैं कि रेवरेंड मदर गाइस हेलेन मोहेम तुमसे मिलने आई हैं, वो तुम्हारे ख्वाबों के बारे में जानना चाहती हैं। बेसिकली जेसिका को पॉल के विजन्स के बारे में अंदाज़ा है। जेसिका उसे बताती हैं कि मोहेम की काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट की जाती है और बेनी जेजरेट्स के बीच आ, उनकी जो पोजीशन है वो बहुत हाई है। अब बेनी जेजरेट क्या है इसके बारे में मैं एक वीडियो बनाऊंगी और ऊपर इसका लिंक आ जाएगा और डिटेल में आपको बता दूंगी कि DUNE की दुनिया में बेनी जेजरेट्स का क्या रोल है। फिलहाल शॉर्ट में इतना समझ लीजिए जो पॉल जानता है। फीमेल्स का एक ग्रुप होता है और ये जो औरतें होती हैं ये स्पाइस भी होती हैं। अलग-अलग राजाओं के यहाँ पर इन्हें अपॉइंट किया जाता है और वो उन राजाओं के लिए बच्चे पैदा करती हैं और उनके वंश को आगे बढ़ाती हैं। इनके अंदर एनहांस्ड पावर्स होती हैं, ये लोगों के बातचीत करने के तरीके से उनके सच और झूठ का पता लगा सकती हैं। इसके अलावा इन्होंने पढ़ाई भी की होती है, ये थियोलॉजिस्ट्स होती हैं। बेसिकली पूरा साम्राज्य कैसे चल रहा है बेने जेजरेट्स को अच्छे से पता होता है। ये आपस में एक दूसरे के साथ सारी इन्फॉर्मेशन शेयर भी करती हैं। तो ये समझ लीजिए कि एक सोसाइटी है जिसके पास हर जगह की नॉलेज अवेलेबल है अपने स्पाइस के थ्रू। पॉल को उसकी माँ जेसिका ट्रेन कर रही होती हैं बेने जेजरेट बनाने के लिए। वैसे बेने जेजरेट्स जो होती हैं वो सिर्फ लड़कियाँ होती हैं, लेकिन एक प्रोफेसी है जिसके तहत कहा जाता है कि कोई लड़का भी बेने जेजरेट हो सकता है, मगर जब कोई लड़का बेने जेजरेट होगा तो प्रोफेसी ये है कि वो द वन होगा, द चोजन वन होगा और वो दुनिया को एक नए मकाम पर लेकर जाएगा। और उसके बारे में और भी बहुत सारी बातें हैं डिटेल में जिसके बारे में आपको आगे पता चल जाएगा, या फिर जब मैं बोनस वाले वीडियोस बताऊंगी बनाऊंगी तो उसमें आपको उस बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। कहानी में ही हमें एक डॉक्टर से मिलाया जाता है। वो पॉल को बेने जेजरेट्स को लेकर आगाह करता है, उन्हें वार्न करता है और हमें ऐसा लगता है कि आ, हर कोई बेने जेजरेट्स को इज़्ज़त की नज़र से नहीं देखते। शायद उनका स्पाई होना, उनका जासूस होना लोगों को अखरता है, क्योंकि अब जो जेसिका है वो राजा की पार्टनर है, उन दोनों की शादी नहीं हुई है, लेकिन लेटो के दिल में जेसिका के लिए बहुत ज़्यादा प्यार है और पॉलिटिकल रीजंस की वजह से बेसिकली इस ऑप्शन को ओपन रखने के लिए कि वो आगे किसी प्रिंसेस से शादी कर सकते हैं, किसी क्वीन से शादी कर सकते हैं, पॉलिटिकल अलायंस जो है उसका रास्ता ओपन रखने के लिए उन्होंने जेसिका से शादी नहीं की और वो एक सिंगल राजा के तौर पर ही खुद को पेश करते हैं यूनिवर्स के आगे, बाकी प्लैनेट्स के आगे। पॉल मिलने पहुंचता है मोहायम से और वो उसके सामने एक टेस्ट रखती है। वो उसे कहती है कि तुम्हें गोम जब्बार का सामना करना होगा। अब ये गोम जब्बार क्या बला है? ये एक नीडल है जिसके अंदर पॉइजन लगा हुआ है और इस नीडल को पॉल के गर्दन के पास रख दिया जाता है और कहा जाता है कि अगर तुम अपनी जगह से हिले तो तुम मर जाओगे और फिर उसे अपना हाथ एक डिब्बे के अंदर रखने के लिए कहती है। ये डिब्बा जो है इसके अंदर उसे पॉल को बहुत ज़्यादा दर्द होता है और उससे कहा जाता है कि अगर तुम अपनी जगह से हिले तो ये सुई मैं तुम्हें चुभा दूंगी और तुम्हारा काम ख़त्म हो जाएगा। अब मेरा टेस्ट ये है कि तुम कितना दर्द बर्दाश्त कर सकते हो और अपने इंस्टिंक्ट पे कंट्रोल कर सकते हो कि भाई दर्द है तो अपनी जगह से हिलना नहीं है, तुम्हें कंट्रोल करके रखना है ख़ुद को। पॉल इसमें कामयाब होता है, मोहायम उससे मुबारकबाद देती है। मोहायम के जाने के बाद जेसिका पॉल को बताती है कि तुम द वन हो सकते हो। वो उसे डायरेक्टली ऐसा नहीं कहती, मगर इन बातों से ऑब्वियसली हम अंदाज़ा लगा सकते हैं क्योंकि पॉल इस कहानी का हीरो है और किसी प्रोफेसी के बारे में चर्चा हो रही है यहाँ पर। सो ऑब्वियसली ये प्रोफेसी पॉल से ही रिलेटेड होगी। जेसिका का कहना है कि बेने जेजरिट्स का मानना है कि अलग अलग ब्लड लाइन को मैनिपुलेट करके वो एक ऐसे शख्स को पैदा कर सकती हैं जो द वन होगा और वो जो है उसके पास सुपर नेचुरल पावर्स होंगी बहुत ज़्यादा और वो दुनिया को सही रास्ते पर लेकर जा सकता है। खैर, वक्त बीतता है और हाउस एट्रेडिस पहुंच जाता है अराकिस प्लैनेट पर अपने सोल्जर्स के साथ। यहाँ पर एट्रेडिस के जो कई सारे सोल्जर्स पहले भी आ गए थे, आपको याद होगा कि डंकन पहले ही चला गया था अराकिस और वो यहाँ पर बाकी लोगों के साथ है और लेटो, जेसिका और पॉल का स्वागत करता है। हम नोटिस करते हैं कि यहाँ मौजूद फ्रेमेन जनता लिसान अल गईब कह के कुछ बार बार बोल रही है। पॉल सवाल करता है अपनी माँ से कि इस बात का मतलब क्या हुआ, तो वो बताती है कि इस वर्ड का मतलब है प्रॉफिट या फिर मसाया। जेसिका का मानना है कि बेने जेजरिट्स का जो काम है वो कर रहा है, यानी कि उन्होंने एक तरह से प्रोपेगेंडा सेट कर दिया है फ्रेमेन जनता के बीच कि लेसन अल गईब आने वाला है और पॉल को एक तरह से प्रोजेक्ट किया जा रहा है कि वो एक तरह का हीरो है और वो फ्रेमेन्स को एक अच्छे रास्ते पर, सही रास्ते पर लेकर जाएगा। पॉल का कहना है कि बेने जेजरिट्स को इस तरह का सुपरस्टिशन यानी अंधविश्वास नहीं फैलाना चाहिए। वहीं जेसिका का कहना है कि उनके आने के लिए बेने जेजरिट बस एक बेस तैयार कर रही थी ताकि जब ये लोग यहाँ आए तो उन्हें फ्रेमेन्स का साथ मिले। खैर, हाउस एट्रेडिस अराकीन में सेटल हो जाता है। अराकीन अराकिस प्लैनेट की कैपिटल है। इस जगह को हारकनन्स ने बनवाया था। तो फिर हवात जो लेटो के मेन एडवाइज़र हैं वो इस बात पर पॉइंट आउट करते हैं कि इस अराकीन के आसपास एक बहुत बड़ी वॉल है जो सैंड स्टॉर्म से इस कैपिटल को बचाती है। जाहिर सी बात है, एक डेजर्ट वाला प्लैनेट है ये, तो यहाँ पर हवाएं तो बहुत तेज़ चलती ही होंगी और रेतीले तूफ़ान भी आते होंगे। तो अराकीन को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पर ऊंची ऊंची दीवारें हैं।
दोबारा चलते हैं मोहायम के पास, जो गई है एक अलग प्लैनेट पर, जिस प्लैनेट का नाम है गाइडी प्राइम। यहाँ पर हाउस हारकनन रहता है, उनका होम वर्ल्ड है ये। यहाँ पर हाउस हारकनन का हेड बैरन हारकनन मौजूद है। मोहायम उससे बात करती है। हमें पता चलता है कि अराकिस पर हाउस एट्रोडिस पहुँच तो गया है, लेकिन उन्हें वहाँ से हटाने की कोशिश की जा रही है और जो एम्परर हैं वो चाहते हैं कि हाउस एट्रोडिस का विनाश हो जाए। बेसिकली लेटो को एम्परर कुछ ख़ास पसंद नहीं करते और बैरन की बातों से भी ऐसा लग रहा है कि उन्हें भी लेटो से कुछ ख़ास ही नफ़रत है। मोहैम कहती है कि ठीक है, तुम्हें लेटो के साथ जो करना है करो, लेकिन जेसिका मेरी प्रोटेक्शन के अंडर आती है क्योंकि वो बेने जेजरेट है और इस वजह से जो उसका बेटा है पॉल, वो भी हमारी ही प्रोटेक्शन के अंडर है, तो आप उन दोनों को कुछ नहीं करेंगे। व्लादिमीर बैरन कहता है कि ठीक है, मैं उन्हें नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, लेकिन अराकिस प्लैनेट खुद इतना ज़्यादा क्रूअल है कि वो उस प्लैनेट से कैसे बचेंगे। लेटो को अपने परिवार वालों के साथ अराकीन में बसे हुए कुछ वक्त बीत चुका है। उन्हें एहसास होता है कि हारकनन यहाँ पर जो भी इक्विपमेंट्स छोड़कर गए हैं वो किसी काम की नहीं है और बहुत ही ज़्यादा मैलफंक्शन कर रही हैं। लेटो को लग रहा है कि उन्हें यहाँ शायद फेल होने के लिए ही भेजा गया है। अगर वो इस प्लैनेट को ठीक से नहीं संभाल पाए तो जाहिर सी बात है उन्हें एम्परर के गुस्से का सामना करना पड़ेगा। खैर, थोड़ी देर में लेटो को यहाँ के कुछ लोग एक टूर पर जाने के लिए इनवाइट करते हैं। लेटो अपने साथ पॉल को भी आने के लिए कहता है। ये लोग एक स्पाइस हार्वेस्टर के पास जाते हैं और ये जगह बेसिकली स्पाइस को पैदा करती है, उसे निकालती है और बेसिकली स्पाइस को यहीं से सप्लाई किया जाता है। इन लोगों के साथ डॉक्टर लिएट काइंस भी मौजूद हैं। ये कैरेक्टर बुक में एक आदमी है, ना कि एक औरत। इसी तरह के कई सारे डिफरेंसेस हैं बुक और इस मूवी के बीच, जिसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊंगी और ऊपर इसका लिंक आ जाएगा। आपको बार बार ये नहीं कहना चाहती इस स्टोरी को एक्सप्लेन करते हुए कि बुक्स में क्या हुआ था और मूवी में क्या हुआ था, क्योंकि ऑब्वियसली बहुत सारे डिफरेंसेस हैं। ओके, तो वापस आते हैं फिल्म पर। यहाँ पर जो स्पाइस हार्वेस्टर है, यहाँ पर एक तरह की प्रॉब्लम आ जाती है। पता चलता है कि सैंडवॉर्म आने वाला है। बेसिकली इस डेजर्ट पर सैंडवॉर्म्स रहते हैं जो काफ़ी ह्यूज होते हैं और वो स्पाइस की तरफ अट्रैक्टेड होते हैं। तो वो इस हार्वेस्टर की तरफ आ रहा है और हमें पता चलता है कि 21 लोग अभी इस जगह पर मौजूद हैं जिनकी जान जा सकती है अगर उन्हें जल्दी से यहाँ से बचाकर निकाला नहीं गया तो। लेटो वहाँ पर मौजूद हैं और वो देखते हैं जब कि सारे प्लान्स फेल हो रहे हैं तो ख़ुद अपने हेलीकॉप्टर में, बेसिकली हेलीकॉप्टर नहीं, उन्हें ऑर्निथॉप्टर्स कहा जाता है, आ, उसमें जगह देते हैं हार्वेस्ट करने वाले लोगों को और यहाँ मौजूद सभी लोगों की जान बचाकर यहाँ से निकल जाते हैं। बट इस बीच एक किस्सा होता है छोटा सा, पॉल यहाँ नीचे गिर जाता है और सैंडवॉर्म से एक तरह से उसका सामना होता है।
पॉल को वैसे भी विजन्स आते हैं और अब क्योंकि उसने स्पाइस इनहेल कर ली है तो उसके विजन्स जो हैं वो और ज़्यादा इंटेंसिफाई हो जाएंगे। ये जो पूरा सीन होता है जिसमें लेटो अपने बेटे पॉल के साथ ऑर्निथोप्टर से जाता है स्पाइस हार्वेस्टर्स के पास और लोगों की जान बचाता है, किताबों में बहुत ही अच्छे से दिखाया गया है। और इस सीन के बाद ही ये क्लियर होता है डॉक्टर लिएट काइंस को कि लेटो की जो मंशा है, उसका जो एटीट्यूड है लोगों के लोगों के लिए वो अच्छा है, पॉजिटिव है, वो आ, लोगों का भला करना चाहता है और सिर्फ अपने फ़ायदे में बिलीव नहीं करता। तो जो काइंस है उसका झुकाव हो जाता है लेटो की तरफ और वो ये समझ जाता है और बेसिकली फ़िल्म में वो ये समझ जाती है कि लेटो का साथ देना फ्रेमेन के लिए अच्छा होगा। अराकिन में हाउस एट्रेडिस बिल्कुल भी सेफ़ नहीं है। पॉल की जान पर हमला होता है मगर ये अटैक फेल हो जाता है और पॉल बच जाता है। कुछ वक्त बाद ही हमें पता चलता है कि हाउस एट्रेडिस में एक ट्रेटर है, एक गद्दार, और वो और कोई नहीं है बल्कि है डॉक्टर वेलिंगटन यूई। ये जेसिका का दोस्त है और इनका फैमिली डॉक्टर है। इसकी भी कुछ मजबूरियां हैं और इसी वजह से इसने एट्रेडिस के साथ गद्दारी करना चुना है। ये अराकीन कैपिटल की जो शील्ड्स हैं उन्हें डिसेबल कर देता है, जिस वजह से एट्रेडिस कम्युनिकेट नहीं कर पाते आपस में, और शील्ड्स क्योंकि डिसेबल हो गई हैं तो इस वजह से अब अराकीन पर अटैक किया जा सकता है। हारकनन और सारदुकार ट्रूप्स इन्वेड कर देते हैं सिटी को। हारकनन्स के बारे में तो आपको पता ही है कि एक अलग से एक हाउस है जो एट्रेडिस को पसंद नहीं करता है, लेकिन जो सारदुकार हैं ये भी एक ट्रूप है जो एम्परर के अपने ट्रूप्स हैं। ये काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं और बहुत ही अच्छे से ट्रेन होते हैं। बेसिकली दस दस लोगों पर एक सारदुकार भारी पड़ता है। इस अटैक में बहुत सारे एट्रेडिस सोल्जर्स मारे जाते हैं, लेटो भी घायल हो जाता है, बल्कि ये काम और कोई नहीं खुद डॉक्टर यूई अंजाम देता है। वो उसे बताता है बैरन हारकनन ने उसकी बीवी को अपने कब्ज़े में ले लिया है और उसकी जान के बदले उसे गद्दारी करनी पड़ी अपने ड्यूक के साथ। वो उसे बताता है कि मैंने तुम्हारे दांतों में एक जगह पर पॉइजन दबाया हुआ है और अगर तुम अपने दांत को ज़ोर से दबाओगे तो ये पॉइजन रिलीज़ हो जाएगा और तुम्हारी छोड़ी हुई सांस से आ, सामने मौजूद इंसान मर जाएगा। तो कहता है कि कुछ देर में बैरन के सामने होगे तुम, उसके कब्ज़े में होगे और जब वो तुम्हारे बिल्कुल करीब आएगा तब तुम अपने इस दांत को दबाकर इस जहर को रिलीज़ कर देना और बैरन का काम तमाम कर देना। तो यूई ने गद्दारी तो की है मगर वो भी बैरन को मारना चाहता है। खैर इन्वेजन के दौरान जेसिका और पॉल को हारकनन सोल्जर्स पकड़ लेते हैं और एक शिप के सहारे डेजर्ट में कहीं लेकर जाने लगते हैं।
पॉल अपनी माँ को बचाने के लिए अपनी आवाज़ का इस्तेमाल करता है। आपने इस फिल्म में पहले भी देखा होगा कि जेसिका पॉल को अपनी आवाज़ को ट्रेन करने के लिए बार-बार कहती है। ये बेने जेजरेट्स की ही एक ताकत होती है जिससे आप सामने वाले से अपने मन का काम करवा सकते हैं और उसे कंट्रोल कर सकते हैं। पॉल फाइनली इस आवाज़ का सक्सेसफुली इस्तेमाल करता है और अपनी माँ को इन सोल्जर्स से बचाता है। ये लोग इनके कब्ज़े से बचकर भागने में कामयाब होते हैं और इन्हें एक सर्वाइवल किट मिलती है बीच डेजर्ट में। इसे इनके लिए यूई ने छोड़ा है। ये दोनों यहाँ डेजर्ट में रात बिताते हैं और इन्हें पता चल जाता है कि लेटो की मौत हो चुकी है, क्योंकि इस किट के साथ हाउस एट्रेडिस की एक निशानी मौजूद है। जेसिका को अंदाज़ा हो चुका है कि लेटो अब इस दुनिया में नहीं है। वो अपने बेटे पॉल को बतौर ड्यूक स्वीकार करती है। वहीं अराकीन पे यूई ने अपनी बात पूरी कर दी है और वो सोच रहा है कि बैरन अब उसकी पत्नी को आज़ाद कर देगा, मगर बैरन उसका काम तमाम करवा देता है और, और कहता है कि तुम्हें मारकर मैं तुम्हें तुम्हारी बीवी के पास भेज रहा हूँ। यानी यूई से भी उसने झूठ कहा था और उसकी पत्नी को वो ऑलरेडी मार चुका था। थोड़ी देर बाद लेटो को बैरन के सामने लेकर आया जाता है। बैरन उसे बताता है कि जेसिका और पॉल मर चुके हैं। लेटो अपने दांत को दबाता है और जहर रिलीज़ करता है। इस जगह मौजूद सारे लोग इस पॉइजन से मारे जाते हैं, लेकिन बैरन पता नहीं कैसे अचानक से खुद को बचा लेता है और अपनी शील्ड ऑन कर देता है। उसे अंदाज़ा हो जाता है कि वो लेटो के इतने करीब होकर सुरक्षित नहीं है। बाद में हमें उसे बहुत सारे हीलर्स के साथ दिखाया जाता है। वो एक डार्क कलर के ऑयल के अंदर मौजूद है और ख़ुद को हील करने की कोशिश कर रहा है। उसे रब्बान से एक रिपोर्ट मिलती है। रब्बान उसका रिश्तेदार है, उसका नेफ्यू है। उसे बताया जाता है कि पॉल और जेसिका ज़रूर किसी रेतीले तूफान में मारे गए होंगे क्योंकि उनका कुछ अता पता नहीं चल पाया। वहीं जेसिका और पॉल को दिखाया जाता है जिन्हें रेगिस्तान में डंकन ने ढूंढ निकाला है। वो उन्हें सही सलामत लेकर आता है एक पुराने रिसर्च स्टेशन पर, जहां उनकी मुलाकात होती है डॉक्टर काइंस से। काइंस उन्हें बताती है कि इस रिसर्च स्टेशन का मकसद क्या है। इसे इसलिए बनाया गया था क्योंकि इनका प्लान था कि अराकिस पर किसी तरह से हरियाली लेकर आई जाए और यहाँ की ज़मीन को उपजाऊ बनाया जा सके। लेकिन जब इस प्लानट पर स्पाइस डिस्कवर हुई तो इस तरह के सारे प्लान्स कैंसिल हो गए और इस जगह को सिर्फ स्पाइस हार्वेस्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा। ये सारी बातचीत चल ही रही होती है और यहाँ पर सारदुकार के ट्रूप्स अटैक कर देते हैं। इनके कई सारे फ्रेमन सपोर्टर्स मारे जाते हैं और डंकन इदाहो भी लेटो और जेसिका की जान बचाने के लिए कुर्बान हो जाता है। इस रिसर्च सेंटर से काइंस, पॉल और जेसिका बचकर निकल जाते हैं, लेकिन थोड़ी ही दूर जाने पर काइंस अपना रास्ता बदल लेती है और पॉल और जेसिका को एक सुरक्षित रास्ते से आगे बढ़ने के लिए कहती है। काइंस को खुद हारकनन के ट्रूप्स पकड़ लेते हैं और उसे मार गिराते हैं। हाउस एट्रेडिस के फ्यूचर को बचाने के लिए काइंस ज़मीन पर बार बार अपने हाथ से मुक्का मारती है।
इस आवाज़ से यहाँ मौजूद सैंड वॉर्म अट्रैक्ट होता है और इस जगह पर आ जाता है। वो यहाँ मौजूद काइंस के साथ साथ बाकी ट्रूप्स को भी पूरी तरह से निगल लेता है। चलते हैं व्लादिमीर बैरन हारकनन के पास। वो अपने नेफ्यू रब्बान को अराकिस का कंट्रोल सौंप रहा है। रब्बान काफ़ी क्रूअल और सेडिस्टिक है। वो उसे कहता है कि यहाँ मौजूद स्पाइस रिजर्व्स को बेचना स्टार्ट किया जाए, मगर इतनी जल्दी भी बेचना नहीं होना चाहिए कि कीमत ही गिर जाए। बेसिकली पूरी तरह से फाइनेंशियली इस्तेमाल किया जाएगा इस प्लानट का हारकनन के फ़ायदे के लिए। पॉल और जेसिका जो अपनी जान बचाने के लिए एक ऑर्निथोप्टर का इस्तेमाल करते हुए जा रहे थे, एक डेजर्ट में क्रैश करते हैं। इन्हें डर होता है कि कहीं सैंडवर्म इन्हें भी ना निगल ले और ये अपनी जान बचाते हुए कुछ पत्थरों के किनारे जाकर छुपते हैं। बचते बचाते हुए भी पॉल का सामना एक सैंडवर्म से हो ही जाता है। वो थोड़ा सरप्राइज होता है क्योंकि सैंडवर्म उसे निगलता नहीं बल्कि उसकी आंखों में झांकता है। इस वर्म को अचानक से डिस्ट्रैक्ट किया जाता है और वो पास ही मौजूद किसी थम्पर की आवाज़ से वहाँ दूसरी तरफ जाने लगता है। बेसिकली इस थम्पर को एक्टिवेट करके ही सैंडवर्म को अपने कंट्रोल में किया जाता है। पॉल और जेसिका की जान तो बच गई है, वो शुक्रगुजार हैं, लेकिन पॉल तभी जेसिका को इशारा करता है कि वो यहाँ पर अकेले नहीं हैं। कुछ ही सेकंड्स में उन्हें फ्रेमन घेर लेते हैं। इन्हें स्टिलगार नाम का एक शख्स लीड कर रहा है। इनके बीच चेनी भी मौजूद है, जिसे पॉल पहले अपने विजन्स में देख चुका है। जेसिका और पॉल कहते हैं कि आप हमें अपने साथ शामिल कर लीजिए, लेकिन स्टिलगार ऐसा नहीं कर सकता। जेसिका कहती है कि हम अच्छे फाइटर्स हैं और आप हमारा इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे में इन लोगों के बीच बहस शुरू होती है और ये बात होती है कि इन्हें आपस में एक डुअल करना होगा। फ्रेमेंस की तरफ से जेमिस नाम का एक शख्स आगे आता है और जेसिका की तरफ से पॉल लड़ने के लिए आगे बढ़ता है। किताबों में ये सीन काफ़ी डिटेल में दिखाया गया है और पॉल के दिमाग में क्या कुछ चल रहा होता है जेमिस से लड़ते हुए, इसका भी अच्छे से जिक्र है। आ, इसके बारे में भी मैं एक जो बोनस वीडियो बनाऊंगी उसमें बता दूंगी डिटेल से। तो फिल्म में जेमिस और पॉल के बीच हुई लड़ाई में जेमिस मारा जाता है और किताबों में भी वैसे यही होता है। जेमिस एक बहुत ही स्किल्ड फाइटर है, लेकिन फिर भी पॉल के हाथों वो मारा जाता है और जेसिका इसके बाद पॉल के साथ मिलकर फ्रेमेंस के साथ हो जाती है। फ्रेमेंस उन्हें अपने साथ लेकर अपने सफ़र पर आगे बढ़ते हैं और इसके साथ ही ये फ़िल्म ख़त्म हो जाती है। अब ऐसा लग सकता है आपको कि अचानक से ये क्या हुआ और हाउस हारकनन का क्या होगा, पॉल क्या बदला नहीं लेगा, तो ये सब कुछ भी होगा लेकिन आगे आने वाली फ़िल्म में, क्योंकि इस फिल्म का नाम भी डून पार्ट वन था, तो जो सेकंड पार्ट या थर्ड पार्ट आगे के जो पार्ट्स आएंगे उसमें स्टोरी और ज़्यादा निखरेगी और हमें जेसिका के बारे में, पॉल के बारे में और भी बातें पता चलेंगी। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। इसे लाइक कर दीजिएगा, आपके बस चार पाँच सेकंड्स ही लगेंगे, लेकिन अगर आप लाइक नहीं करेंगे तो वीडियो को रीच अच्छी नहीं मिलेगी और इस वजह से फिर वीडियो को ज़्यादा व्यूज़ भी नहीं मिलेंगे, मुझे ज़्यादा इंस्पिरेशन भी नहीं मिलेगी DUNE फ़िल्म के ऊपर और वीडियोस बनाने में। तो इसलिए लाइक ज़रूर करिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को अगर अब तक नहीं किया है तो। बाय।
Watch Roz को सपोर्ट करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को यूज़ करें। आप जब भी online shopping करें, मेरे दिए गए लिंक के ज़रिए शॉपिंग साइट पर जाएं। आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस अमेजॉन की वेबसाइट या ऐप को डायरेक्टली ना खोलें, मेरे दिए गए लिंक के ज़रिए ओपन करें। इस लिंक के थ्रू आप जब भी शॉपिंग करेंगे तो उससे मुझे कमीशन मिलेगा। आपके सपोर्ट से मैं अपने चैनल के लिए फुल टाइम काम कर सकूंगी और दूसरा काम नहीं करना पड़ेगा, जिसका मतलब ये हुआ ज़्यादा वीडियोस।
एक मिनट एक मिनट, अभी कहाँ जा रहे हैं? अभी इस वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और अगर मन में कुछ विचार आए हैं तो वो भी कमेंट के ज़रिए बताने हैं।